Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है medicinal chemistry थर्ड के अंतर्गत cephalosporins और इस video में हम लोग cephalosporin का एक जनरल introduction, इनका structure, classification with some examples और mechanism of action इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। जैसा हमने पिछले video में बात की, हमें पेनिसिलिन मिल चुकी थी। पेनिसिलिन के आने के बाद ये देखा गया कि पेनिसिलिन कुछ एसिडिक एनवायरनमेंट में और बीटा लैक्टमेज लाइक एंजाइम्स के प्रेजेंस में उसका ब्रेकडाउन हो जाता था, तो हमें कुछ नई एंटीबायोटिक की भी ज़रूरत पड़ रही थी। तो साइंटिस्ट लगे हुए थे और उन्हीं में से कुछ जैसे न्यूटन थे, प्रोताजाउ थे, इन लोगों ने 1948 में एक फंगस सिफेलोस्पोरियम आर्किमोनियम से एक नया कंपाउंड प्राप्त किया, जिसे हम एक नया एंटीबायोटिक कह सकते हैं या एक beta lactam antibiotic प्राप्त किया, जिसका नाम उन्होंने रखा cephalosporin C on the basis of this fungus. ठीक, और इसके बाद अब्राहम साहब ने भी इसके और आइसोलेट जो है इसको भी और भी इसके डेरिवेटिव को भी आइसोलेट किया 1954 में। तो हमें cephalosporin सी मिली जो कि एक नेचुरल cephalosporin होती है। इसके बाद हम इसी cephalosporin सी में कुछ इसके Structure में कुछ बदलाव करके इसमें मॉलिक्यूलर मॉडिफिकेशन करके कुछ सेमी सिंथेटिक cephalosporin की एक लंबी चौड़ी श्रृंखला प्राप्त कर सकते हैं, जिसे भी हम लोग Classification में देख पाएंगे। ये हमारी cephalosporin जो है ये भी एक एंटीबायोटिक ही है, हम कह सकते हैं beta lactam antibiotic है और due as like the penicillin, but इसमें कुछ डिफरेंसेस हैं पेनिसिलिन के Structure से। और जो सबसे बेसिक Structure है में जो डिफरेंस है वो है कि हमारी पेनिसिलिन जो होती है वो थायजोलिडिन रिंग वहाँ पे अटैच होती है बीटा लैक्टम रिंग के साथ, जैसा हमने पिछले video में डिस्कस किया था। जबकि cephalosporins में डाईहाइड्रोमिथाथायाजीन रिंग जो है वो लगी होती है बीटा लैक्टम रिंग के साथ, जो कि आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रही है। Cephalosporin जो होते हैं मोर एसिड स्टेबल होते हैं, लेकिन लेस पोटेंट होते हैं then the penicillin. अब बात करते हैं इसके Structure की, तो हमें और बातें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पर पेनिसिलिन के जैसे ही बाई साइक्लिक Structure है, लेकिन पेनिसिलिन में यहाँ पर हमको थायाजोलिडीन रिंग देखने को मिल रही थी, कहने का मतलब फाइव मेंबर रिंग थी, बट यहाँ पर cephalosporins में छः मेंबर की रिंग है। इस छः मेंबर की रिंग को हम लोग सिंपल डाईहाइड्रोथायाजीन रिंग बोल सकते हैं या डाईहाइड्रोमिथाथायाजीन रिंग भी बोल सकते हैं। तीसरे और चौथे पोजीशन पे नंबरिंग इसकी इस प्रकार से करते हैं, सल्फर से स्टार्ट करते हैं और नाइट्रोजन होते हुए इसको आगे बढ़ाते हैं। ठीक, one two three four five six seven and eight. तो एट नंबर पे ऑक्सो ग्रुप जो है वो एट नंबर पे आ रहा है, जबकि हमारे पेनिसिलिन में ये सेवन पोजीशन पे आता था, ये याद रखना है। दूसरी चीज़, तीसरे और चौथे पोजीशन पे यहाँ पर एक अनसेचुरेशन है, डबल बॉन्ड देखने को मिलता है, इसे सीफेम रिंग भी बोलते हैं हम लोग। और चौथे नंबर पे यहाँ पे हमको जनरल जो Structure है cephalosporins में, वहाँ पे हमें एसिड देखने को मिलता है, सी ओ एच ग्रुप देखने को मिलता है। और यहाँ पर तीसरे नंबर पे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन करके डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड्स बना सकते हैं। साथ ही साथ अमीनो ग्रुप लगा हुआ है जो सेवन्थ पोजीशन पे, उस पर सब्स्टिट्यूशन करके amino side sorry amide side chain लगाते हैं, और ये अमाइड साइड चेन में भी डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स लगा करके हम लोग डिफरेंट कंपाउंड्स को जो है सिंथेसाइज कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो हमारी नेचुरल cephalosporin सी जो हमें प्राप्त हुई थी, जो कि सब फर्स्ट नाइनटीन फोर्टी एट में हमें मिली थी, उसका Structure अगर हम देखें तो बिल्कुल इसी प्रकार का है। ये बीच में आपको जो देखने को मिल रहा है, यानी कि अमीनो ग्रुप के साथ जो है सी ओ एच ग्रुप लगा हो, ये सब छोड़ दीजिए, तो इसी को हम क्या कहते हैं, सेवन अमीनो सिफेलोस्पोरिक एसिड।
और इसी के इस सेवेंथ नंबर पे जो अमीनो ग्रुप है उसमें हम लोगों को साइड चेन के रूप में यहाँ पर seven amino adipic side chain जो है वो लगी हुई है और साथ ही साथ यहाँ पर एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है थर्ड पोजीशन पे। दिस इज वन टू थ्री, तीसरी पोजीशन पे क्या लगा हुआ है, एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप। तो ये हमारा cephalosporin सी था। इसी दो जगहों पे हम लोग बदलाव करेंगे और ढेर सारे कंपाउंड्स अभी आगे चल करके देखेंगे। तो जो बेसिक स्केलेटन है बीटा लैक्टम रिंग का, वहाँ पर बीटा लैक्टम रिंग जो है वो फ्यूज है डाईहाइड्रोथायजीन रिंग से। और यहाँ पर एक और ख़ास बात है कि ये प्लेनर नहीं होता है, यानी कि पोजीशन नंबर पाँच और छः, यहाँ पे जो पोजीशन नंबर पाँच और छः है इससे ये फोल्डेड होता है, यानी कि ये एक प्लेन में ना होकर के इस प्रकार से लगे हुए हैं, फोल्डेड पोजीशन में यहाँ पर ये प्राप्त हमें होते हैं। ये एक बड़ी खास बात है कि ये एक प्लेन में दोनों रिंग सिस्टम नहीं है, एक रिंग सिस्टम दूसरे रिंग सिस्टम से कुछ एंगल पे जुड़ी हुई, एंगल बनाते हुए जुड़ी हुई है, फोल्ड, फोल्डेड फॉर्म में, जैसे पेपर को आप लोग फोल्ड कर देते हैं कुछ इस तरीके से। रिंग स्ट्रेन इसलिए यहाँ पर कम है पेनिसिलिन से, और जिसकी वजह से जो है इनकी जो पोटेंसी है वो थोड़ी सी कम भी हो जाती है। लेकिन रिंग स्ट्रेन कम होने से एक चीज़ का ये फ़ायदा है कि एसिड स्टेबिलिटी इनकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। जो ये हम लोग सेवन्थ पोजीशन जो है हमारी ये वाली, इस सेवन्थ पोजीशन पे हम डिफरेंट डिफरेंट क्या नाम है साइड चेन लगा करके और अल्टर अल्टर कर सकते हैं स्पेक्ट्रम एक्टिविटी, यानी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एक्टिविटी अगर हमको चेंज करनी है तो हम यहाँ से देख सकते हैं नैरो स्पेक्ट्रम मॉलिक्यूल को ब्रॉड स्पेक्ट्रम में यहाँ पे बदलाव करके बदल सकते हैं। जो पोजीशन थ्री की बात करते हैं, यहाँ पे जो हम लोग कह रहे थे ये पोजीशन थ्री हमारी, यहाँ पर जब हम बदलाव करते हैं साइड चेंज लगाते हैं तो फार्माकोकाइनेटिक्स जो प्रॉपर्टी है हमारे ड्रग की वो क्या हो जाती हैं, अल्टर होती हैं। जो एक और कॉमन नेम के रूप में अगर हम लोग देखें तो एक नाम और है कि बाईसाइक्लिक रिंग सिस्टम जो है लैक्टम बीटा लैक्टम के साथ जो है थायजीन का, इसको अगर हम लें तो इसे हम सीफेम बोल सकते हैं। सीफम बोलते हैं जब यहाँ पे डबल बॉन्ड नहीं होता है तीसरे और चौथे कार्बन के बीच में, अगर ती, तीसरे और चौथे कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है तो उसे हम क्या बोलेंगे, सीफेम बोलेंगे। तो ये एक तो नॉर्मल Structure की बात होगी। अब बात करते हैं Classification की। तो हम Classification में एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो मैं Structure बनाया हूँ, पहले मैं आप देख रहे होंगे फ्लूइड लगा हुआ है हमने, यहाँ पे हमने सी डबल बॉन्ड ओ लगाया था जैसे कि किताबों में आपको देखने को मिलता है, लेकिन फिर हम उसको आर बताने में बड़ी दिक्कत होती थी हमें, आर वन बताने में, जैसा कि हम पेनिसिलिन के पिछले वाले वीडियो में हम कई बार खुद कंफ्यूज हो रहे थे कि हम क्या बोल रहे हैं, तो इसलिए इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ तो रहना है, तो हमें उस, उसको हमने आर के साथ ही लगा लिया है, ठीक। तो हम कह रहे हैं कि जो हमारा सेवन अमीनो सेफेलोस्पोरिक एसिड है उस अमीनो ग्रुप पे हम सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं और तीसरे पोजीशन पे हम आर टू बता रहे हैं। तो आप जो भी Structure देखेंगे वहाँ पे आर वन और आर टू जो है वो हम लोग देखेंगे और उसको समझने की कोशिश करेंगे। Classification जो है वो cephalosporins का कई बेसिस पे किया जा सकता है कि कब कौन सी cephalosporin में प्राप्त हुई, उसका क्या Structure रहा, उसका स्पेक्ट्रम क्या है एक्टिविटी का, उसका road of sorry route of administration उसका क्या होगा, इन सब के बेसिस पे जैसे हमने पेनिसिलिन का classification देखा था, लेकिन इसको हम थोड़ा सा और आसान कर देते हैं और सिर्फ जनरेशन के हिसाब से चलते हैं। तो जो है सबसे पहला जो हमारा आया that is first generation cephalosporin, जो कि 1960 से 1970 के बीच में, क्योंकि cephalosporins की खोज तो 1948 में हो गई थी, लेकिन उसका Structure जो है कि जो Structure अभी हमने देखा cephalosporin सी का, इसको बताते बताते 1960 लग गया। 1960 में जाकर के इसका Structure हमें पता चला। तो 1960 से 1970 के बीच में ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स जो है हमें वो मिली, जिनका हम cephalosporins बोलते हैं, फर्स्ट जनरेशन cephalosporins. ये जो है सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड में पेनिट्रेट नहीं कर पाती, बहुत ही कम अवेलेबिलिटी होती है इनकी। और यहाँ पर जो सी थ्री हम बात कर रहे हैं, अगर वहाँ पे मिथाइल ग्रुप सिर्फ लगा हो तो ऐसे कंपाउंड्स को, ऐसे फर्स्ट जनरेशन cephalosporins को हम लोग ओरली दे सकते हैं, जबकि ज़्यादातर और जो जहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप अगर नहीं है, कोई और ग्रुप लगा हुआ है, तो उसे हम लोग पेरेंटली ही प्रयोग कर सकते थे। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। हम सिर्फ जनरल Structure अभी हमने आपको बताया था, उसमें आर वन और आर टू को हम लोग सिर्फ देखेंगे और हमें Structure जो है याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप जो है वो तैयार हो जाएगा। जैसे कि सिफ्राडीन जो है सबसे पहला कंपाउंड, यहाँ पर टू अमीनो टू, ये देखिए यहाँ पर जो है डबल बॉन्ड लगा हुआ है, ये एक बेंजीन रिंग नहीं है, इसको याद रखिएगा, it is cyclohexa one four dienyl ring लगी हुई है, ठीक। तो ये थी two amino two cyclohexa one four dienyl acetyl, इसी एसिटाइल वर्ड इसलिए जोड़ा है क्योंकि सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर लगा हुआ है सी एच टू के साथ। तो हम लोग यहाँ से आर वन आपको किताबों में ये नहीं दिखेगा, आ, ये ऊपर जनरल Structure में दिख जाएगा और यहाँ से आर वन लिखा है, बट हमने इसको साथ में लिखा है ताकि हम इसके नाम को भी देख सकें। जबकि are to में यहाँ पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, यानी इसको हम लोग ओरली दे सकते हैं। इसी तरीके से सिफालेक्सिन, L E X I N लिखा हुआ है यहाँ पे, सिफालेक्सिन ये जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बेंजीन रिंग लगी हुई है, सेम चीज़ हो रही है, लेकिन यहाँ पर हमने क्या लगा दिया है, बेंजीन रिंग लगाया, यानी कि बीटा पोजीशन में two amino two phenyl acetyl ring लगी हुई है या चेन लगी हुई है, इसको जो इसी के साथ मिथाइल के साथ, यानी थोड़ा सा बदलाव किया गया है, सिर्फ और सिर्फ इस रिंग का बदलाव है और एक नया कंपाउंड मिल जाता है जो कि वो भी ओरली एक्टिव है क्योंकि यहाँ पर सी एच थ्री ग्रुप लगा हुआ है। नेक्स्ट सिफेलोथोलिन, सॉरी सॉरी सिफेलोथिन, ये एक अगला कंपाउंड है जिसमें यहाँ पर हमने देखा कि अमीनो ग्रुप हटा दिया गया, यहाँ जो अमीनो ग्रुप था, और साथ ही साथ यहाँ पर थाइनल जो एक रिंग है वो लगाई गई है, यानी फाइव मेंबर रिंग है सल्फर के साथ, जिसे हम कहेंगे टू थाइनाइल एसिटाइल क्या नाम है साइड चेन, और इसके साथ एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप लगाया गया है। सी एस थ्री को हटा करके क्या लगाएंगे हम लोग, आर आर टू की जगह पे एसिटॉक्सी मिथाइल चेन लगाएंगे, ये इस सी एच टू से जुड़ी होगी, ठीक। तो ये जा करके हमें पेरेंटल पेरेंटली एक्टिव ड्रग जो है वो मिलती है। सिफाड्रॉक्सिल नेक्स्ट एक example है जहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यही वाला था हमारा two amino two phenyl acetyl, but इसमें हम लोगों ने क्या किया है, ओ एच ग्रुप लगा दिया, हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा दिया, तो इसे हम क्या कहेंगे two amino four hydroxy phenyl acetyl जो है साइड चेन, और इसके साथ मिथाइल ग्रुप भी जो है वो लगा हुआ है। तो ये चार example देखें, कुछ एक दो example और देख लेते हैं।
जैसे कि सिफेलोग्लाइसिन, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे two amino two phenyl acetyl जो रिंग है वो लगी हुई है और यहाँ पे एसिटॉक्सी मिथाइल रिंग जो है वो हमने लगा रखी है। तो ये जो है हमें क्या देता है, सिफेलोग्लाइसिन जो है रिंग जो है वो हमें प्राप्त हो जाती है। तो सिफेलोलेक्सिन और सिफेलोग्लाइसिन जो हमने दूसरा example देखा था और ये हमारा पांचवा example, दोनों में अंतर सिर्फ कितना है कि आर टू में वहाँ पे सी एच थ्री लगा हुआ है और यहाँ पे एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है। नेक्स्ट सिफेलोराइडिन जो है ये भी एक example है बहुत ही अच्छा। यहाँ पे टू टू थाइनाइल एसिटाइल रिंग लगा हुआ है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर देख रहे हैं कि मिथाइल ग्रुप को हटा करके, सॉरी जो सेफेलोथिन में एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप था उसको चेंज करके pyridine one I M one yl methyl group जो है वो हमने यहाँ पे लगाया। एक सिक्स मेंबर रिंग लगाई है जिसमें पायरिडीन रिंग लगा देखी है, मतलब कि नाइट्रोजन के साथ है कार्बन को रिप्लेस करके, तो इससे जो है एक्टिविटी में इफेक्ट जो है वो पड़ रहा है। नेक्स्ट सेकेंड जनरेशन cephalosporin आई उन्नीस सौ सत्तर के बाद और आज तक जो है वो प्रेजेंट है। और इसमें जो है एक खास बात यह है कि ये सारी की सारी जो है ये निगेटिव ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट एक्टिव हैं, जबकि पहली वाली ज़्यादा नहीं थी एक्टिव। और जो एक्स्ट्रा सेलुलर बीटा लैक्टमेजेस होते हैं उनके प्रति रेसिस्टेंस होती है हमारी सेकेंड जनरेशन cephalosporin. इसमें एक चीज़ और भी है कि ज़्यादा जनरली ये सारी की सारी जो है वो पेरेंटली यूज़ की जाती हैं और इनकी जो पेनिट्रेशन पावर है सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड के प्रति वो थोड़ी सी ज़्यादा, यानी सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड को ये पेनिट्रेट कर सकती हैं, उनको पार कर सकती हैं। कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे सिफाक्लोर। सिफाक्लोर जो है उसमें आर वन जो है वो हमें वही देखने को मिल रहा है जो कि हमने पहले भी देखा, that is two amino two phenyl acetyl, इसीलिए यहाँ पे नाम नहीं लिखा हुआ है, ये आप पहले भी देख चुके हैं। और इसके साथ ही साथ जो सी एस थ्री ग्रुप था या हमने कहा कि एसिटॉक्सी मिथाइल ग्रुप था उसको सिंपली सिंपली चेंज कर दिया गया है, हटा करके सी एल ग्रुप लगाया गया है, ठीक। तो ये सिफाक्लोर के रूप में हमें प्राप्त होता है। दूसरा हमारा सिफोक्सिम है। सिफोक्सिम जो है वो यहाँ पर हमें देखिए यहाँ पे सल्फर को हटाया गया है और ऑक्सीजन लेके आया गया है, और इस नाइट्रोजन को जो यहाँ पे अमीनो ग्रुप था उसको भी हमने मिथॉक्सी ग्रुप के साथ यहाँ पर रिप्लेस करने की कोशिश की है, तो एक नया एक्टिव ड्रग जो हमें प्राप्त होती है, that is two furanyl two methoxyl iono acetyl group लगा हुआ है आर वन की जगह पे, और are to की जगह पे कार्बोमाइल का, कार्बोमाइलॉक्सी मिथाइल ग्रुप जो है वो यहाँ पर लगा है, यानी कि सी एच थ्री को हटा करके एन एच टू ग्रुप लगाया गया है। नेक्स्ट सिफोक्सिन लगा एक अगली ड्रग जो है हमारा example जो है that is two thionyl acetyl group जो कि हम पहले भी देख चुके हैं, और इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर सेम कार्बोक्सामाइल मिथाइल ग्रुप जो है वो देखने को मिलता है। सिफा मैंडोल, हम जानबूझ करके ऐसे एग्जांपल्स नहीं है जिसमें बहुत ज़्यादा अंतर ना हो आर वन आर टू में, ताकि आपके स्ट्रक्चर्स अगर आप याद करना चाहें, वैसे तो आप सिर्फ नाम भी लिख देंगे तो एक दो का example का Structure दे करके तो बहुत कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप याद कर सकते हैं, मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ आपको। सिफामेंडोल जो है एक बहुत ही आ, आ, क्या नाम है अच्छा example है, that is two hydroxy two, यहाँ पे देख रहे हैं इस सी एच के ऊपर जो है एच को हटा करके या एन एच टू को हटा करके यहाँ पर ओ एच ग्रुप लगाया गया, two hydroxy two phenyl acetyl.
वन टू, याद रखिएगा टू का मतलब ये है इधर से चल रहा है, दैट इज़ वन टू, हर जगह पे टू हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो इस कार्बन की बात हो रही है। और यहाँ पर जो आर टू है वहाँ पर हमको टेट्राजोल देखने को मिल रहा है, यानी चार कार्बन सॉरी चार नाइट्रोजन कंटेनिंग फाइव पेंटासाइक्लिक रिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, टेट्राजोल। तो that is one methyl, that is one methyl tetrazole sulfonyl methyl group हमको देखने को मिलता है in the place of R two. ठीक, अब बात करते हैं थर्ड जनरेशन cephalosporins की। ये जो है उन्नीस सौ अस्सी और उसके बाद आई और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम होती हैं। अभी ऊपर वाली थोड़ी नैरो स्पेक्ट्रम थी लेकिन ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम होती हैं, gram positive gram negative bacteria के अगेंस्ट एक्टिव रहती हैं और ये जो है बीटा लैक्टमेज क्या नाम है एंजाइम में भी स्टेबल रहती हैं। लेकिन इनकी भी पेनिट्रेशन पावर जो है सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड के प्रति वो कम है, पुअर अवेलेबिलिटी है इनकी। इनके कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग अब देखते हैं। जैसे आर वन में example ले सकते हैं हम लोग सिफोटैक्सिम का, जहाँ पर आर वन में हमने जो है एक आ, क्या नाम है हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम लगा रखा हुआ है आ, और जिसको हम थायजोल बोलते हैं, और इसके नाइट्रोजन और सल्फर एक साथ हों तो हम क्या बोलेंगे, थायजोल। और ये two amino one three thiazole yl two methoxy amino acetyl chain जो है वो यहाँ पर आर वन की जगह पर लगी होगी और are to की जगह पर वही पुरानी हमारी एसिटॉक्सी मिथाइल चेन लगी होगी। अगर इसमें और इसमें यानी एक और नया कंपाउंड हमने बनाया दैट इज़ सेफ्टीजॉक्सिम, इसमें हम लोग देख रहे हैं कि सेम आर वन लगा हुआ है बट are to की जगह पे जहाँ पे एसिटॉक्सी मिथाइल था उसको हटा करके सिंपल एच लगा देना है, हाइड्रोजन लगा देना और कुछ नहीं करना, यानी कि अनसब्स्टिट्यूटेड छोड़ देना है आर टू को। अगला हमारा example है सिर्फ मेनोक्सिम, जहाँ पर फिर से सेम ग्रुप लगा हुआ है, two amino one thio thialyl four yl two methoxy aminyl acetyl group, same चीज़ लगी हुई है। और इसके साथ ही साथ फिर से एक टेट्राजोल लेकर के आएंगे जो कि अभी हमने पिछले example में देखा था, सॉरी सेकंड जनरेशन वाले में, वही वही one methyl tetrazole sulfonyl methyl group, इसको लगाते हैं तो हमें एक नया कंपाउंड मिलता है। कहने का मतलब कि जो हमारी थर्ड जनरेशन वाली जो आ, आ, क्या नाम है cephalosporins हैं उसमें ये ग्रुप आर वन जो है वो कॉमन हमको देखने को मिल रहा है, हमको सिर्फ are to को बदलाव करते चले जाना है, नए नए कंपाउंड्स हमको मिल जाएंगे। इसके बाद आती है fourth generation cephalosporin. Fourth generation cephalosporin और थर्ड जनरेशन में एक चीज़ फिर से कॉमन होगी, आर वन जो है वो सेम रहेगा, आर वन हमको नहीं बदलना है। Are to की जगह पर फोर्थ जनरेशन में हम लोग को ज्यूटर आयनिक इफेक्ट शो करवाना है, यानी हम ज्यूटर आयन जो है यहाँ पर लगाएंगे। ज्यूटर आयन क्या होता है, नाइट्रो, नाइट्रोजन कंटेनिंग हेट्रोसाइक्लिक रिंग जैसा सिस्टम, जिसके ऊपर नाइट्रोजन के ऊपर हमको क्या दिखाई देगा, प्लस चार्ज देखने को मिलेगा, क्योंकि एक्स्ट्रा बॉन्ड वहाँ पे बना। ठीक है, तो ये थर्ड जनरेशन जैसी है but zwitter ionic effect show करेंगी। ये ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट बहुत एक्टिव होती है और आ, क्या नाम है आर्गिनोसा टाइप के जो हमारे बैक्टीरियाज हैं उनके प्रति भी जो है ये आ, क्या नाम है एक्टिव है। इसके पहले वाली जो है वो एक्टिव नहीं थी लेकिन ये एक्टिव होंगी। ठीक, तो इसमें कुछ नहीं करना हम लोग को। जैसे सिफेपाइम है example है इसका, आर वन में सेम वही two amino थ्री थाइनाइल टू मिथॉक्सी मिनाइल एसिटाइल जो कि ऊपर देखने को मिला था, और सिप्रोप्राइम यहाँ पर भी सेम चीज़ देखने को मिल रही है। बट अंतर क्या है आर टू में, जहाँ पे आर टू हमारा जो है वो वन मिथाइल पायरोडीन, मतलब पायरोडीन रिंग जो है वो यहाँ लगी हुई है, पायरोडीनियम आइल वन मिथाइल, ये दैट इज मिथाइल, इसके साथ ही जो है ये जुड़ेगा। नेक्स्ट जो हमारा सिप्रोप्रिम है उसमें हमने आर टू जो है वो six six seven dihydro five H cyclopentapyridinium methyl group जो है वो यहाँ पर हमको लेना है in the case of cefoprime में, ठीक। तो ये अंतर है, थोड़ा थोड़ा अंतर है, और ये अंतर अगर हम ध्यान रखें तो हम Structure भी याद करके पेपर में लिख सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट मिसलेनियस कुछ एजेंट्स हैं जिनको हम लोग फिफ्थ जनरेशन कुछ किताबों में ये फिफ्थ जनरेशन cephalosporin में मिलने मिलता है, जैसे सिफाट्रोलिन जो है example है फिफ्थ जनरेशन का cephalosporin का, जो कि काफ़ी बाद में आई। और कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे सिफापरोल है, सिफो सिफोपेराजोन है, ये सब जो है मिसलेनियस cephalosporins के अंतर्गत आती हैं। आप नाम में ही नाम लिख के अपना काम यहाँ पर चला सकते हैं। अब बात करते हैं mechanism of action of cephalosporins की। तो cephalosporin जो है एक beta lactam antibiotics है, जैसा हमने पहले ही कहा। तो इसका जो एक्शन होगा, जो mechanism of action होगा वो भी सिमिलर है, बिल्कुल जैसे हमने पेनिसिलिन का देखा था बिल्कुल वैसे ही है। बस एक चीज़ हमको ध्यान रखना है कि ये जो हमारी cephalosporins होती हैं ये सिंपली जो है वो इनहिबिट करती है cross linking of the peptidoglycan units को, जो कि हमने पिछले वीडियोज़ में भी देखा था बैक्टीरियल सेल वॉल की। बाकी by inhibiting the transpeptidase enzyme, transpeptidase enzyme को इनहिबिट करती हैं, जिसकी वजह से पेप्टिडोग्लाइकॉन की जो यूनिट्स की क्रॉस लिंकिंग हो रही थी, जिसकी वजह से जो हमारा सेल वॉल है बैक्टीरिया का वो ज़्यादा मजबूत बनना था, उसको ये क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं। और एक खास बात और है यहाँ पे कि जो हमारी पेनिसिलिन थी वो पेप्सिलिन बाइंडिंग प्रोटीन्स के साथ अटैच हो रही थी सेल वॉल के अंदर बैक्टीरिया, बट ये वहाँ पर नहीं होंगी, ये कुछ टारगेट प्रोटीन्स के साथ ही बाइंड करेंगे, ये पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन्स के ऊपर बाइंड नहीं करती हैं। ये थोड़ा सा एक अंतर आपको देखना पड़ेगा। थोड़ा सा इसको और याद कर लेते हैं जो हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था कि जो beta lactam antibiotics हैं जैसे कि पेनिसिलिन और cephalosporins, अभी हम लोग cephalosporins की बात कर रहे हैं। पेनिसिलिन होता है तो पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन के साथ जुड़ता है, जबकि cephalosporin जो है वो टारगेट प्रोटीन्स या cephalosporins के लिए जो टारगेट प्रोटीन्स हैं उस पर जाकर के बाइंड करेगा, ठीक है, और इनएक्टिवेट करेगा उन्हें। इसके साथ ही साथ ये इनहिबिट करेगा फिर किसको, ट्रांसपेप्टिडेज एंजाइम को, जिसकी वजह से क्रॉस लिंकिंग जो है पेप्टिडोग्लाइकॉन की, यानी कि एन एसिटाइल म्यूमेरिक एसिड जिसे हम नाम कहते हैं, और एन एसिटाइल ग्लूकोसामिन की जो चेन है वो आपस में इस जगह से जुड़ना, इनकी क्रॉस लिंकिंग जो पेप्टिडोग्लाइकन्स की वो नहीं होगी, जिसके से सेल वॉल जो है वो डिफिशिएंट फॉर्म में बनेगा और आ, उसकी जो है ऑटोलाइसिस जो है वो होगी और आगे चल करके फिर सेल डेथ हो जाएगी, क्योंकि बैक्टीरिसाइडल इफेक्ट जो है हमें इसके प्राप्त हो जाएंगे। तो बिल्कुल पेनिसिलिन वाला ही है mechanism of action, बस ध्यान याद रखना है कि यहाँ पर ये टारगेट प्रोटीन्स के साथ cephalosporin जुड़ती हैं, ना कि पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन्स के साथ। तो ये एक रिकॉल के लिए मैंने आपको बता दिया। तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जहाँ पे हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखी, हमने Structure को समझा, classification को भी देखा और mechanism of action को भी समझने की कोशिश की। Classification में बहुत सारे Structure मैंने जानबूझ के बनाए ताकि आपको जितने तैयार हो पाए आप उसको तैयार कर सकें। और एक चीज़ और है कि यहाँ पर रेफरेंसेस जो हमने ले रखे हैं वो बिल्कुल पहले पुराने जैसे ही है। फोए का प्रिंसिपल ऑफ मेडकेम है, क्योंकि बहुत सारे रेफरेंस मानते हैं हमसे। विल्सन एंड गिसॉर्ट की जो टेक्स्ट बुक है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक और medicinal chemistry की, वो हमने ली है। एलगार सामिस की टेक्स्ट बुक है medicinal chemistry वॉल्यूम सेकंड की, और अभिषेक तिवारी सर की, जो कि हमारे बहुत ही सीनियर आदमी हैं, medicinal chemistry निराली प्रकाशन की, उनकी किताब का भी हमने यहाँ पर काफ़ी यूज़ किया है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से classification जो है वो समझाने की कोशिश की, तो, तो उनसे आइडिया लेकर के हमने classification को आपको समझाया। तो ये थे आज के हमारे रेफरेंसेस भी। आ, इसका जो PDF link है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आ, वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।